एक विमीय प्रत्यास्थ संघट्ट, one dimensional elastic collision. संघट्ट क्या होता है? दो वस्तुओं का आपस में टकराना या अन्योन्य क्रिया का होना संघट्ट कहलाता है। मतलब टकराए नहीं भी और उनके बीच में अगर म्यूचुअल कुछ रिएक्शन हो जाए, जैसे कि चुंबक के बीच में चुंबक टकराते नहीं है लेकिन उसके बाद भी वे एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रतिकर्षित कर सकते हैं, तो उसको हम अन्योन्य क्रिया कहते हैं। तो दो वस्तुओं का आपस में टकराना या अन्योन्य क्रिया का होना संघट्ट कहलाता है। अब इसमें भी संघट्ट दो तरह के होते हैं, एक प्रत्यास्थ संघट्ट और अप्रत्यास्थ संघट्ट। तो अगर संघट्ट ऐसा है जिसमें संवेग और गतिज ऊर्जा संरक्षित रहते हैं, मतलब जो भी निकाय बनता है उसका संघट्ट के पहले संवेग और संघट्ट के बाद संवेग अगर बराबर हो, और संघट्ट के पहले गतिज ऊर्जा और संघट्ट के बाद गतिज ऊर्जा अगर बराबर हो निकाय की, तो फिर हम उसको कहते हैं कि वो प्रत्यास्थ संघट्ट है। और फिर उसमें भी अगर ऐसा हो जाए कि वो संघट्ट अगर एक सरल रेखा में हो रहा हो तो हम उसको एक विमीय प्रत्यास्थ संघट्ट कहते हैं। अप्रत्यास्थ संघट्ट पर हम अगले वीडियो में बात करेंगे। तो हमने यहाँ देखा कि जो एक विमीय प्रत्यास्थ संघट्ट पर ही हम एक इंपॉर्टेंट कंक्लूजन लेकर आ रहे हैं। मैथमेटिकली हम प्रूव करेंगे कि जो पास आने का आपेक्षिक वेग है वो दूर जाने के आपेक्षिक वेग के बराबर है। तो रिलेटिव वेलोसिटी का स्टडी हम करने जा रहे हैं। तो हमने कहा कि हमारे पास में m1 और m2 द्रव्यमान के दो पिंड या वस्तुएं हैं, और m1 द्रव्यमान की वस्तु का वेग u1 है और m2 द्रव्यमान की वस्तु का वेग u2 है। और ये पीछे से आ रही है m1 द्रव्यमान की वस्तु और m2 द्रव्यमान की वस्तु उसके आगे चल रही है, लेकिन इसका जो वेग है u1 वो u2 से ज़्यादा है, तो फिर ये क्या करेगी, आकर उसके साथ संघट्ट करेगी। तो ये संघट्ट के पहले की स्थिति है कि इसका द्रव्यमान m1 वेग u1, इसका द्रव्यमान m2 वेग u2 है। और संघट्ट के बाद हम कह रहे हैं कि जो m1 द्रव्यमान की वस्तु है इसका वेग u1 से v1 हो जाता है, और जो m2 द्रव्यमान की वस्तु है उसका वेग u2 से v2 हो जाता है। कैसे होता है? संघट्ट के बाद होता है। तो इस तरह से ये प्रत्यास्थ संघट्ट हो रहा है जिसमें द्रव्यमान जो है वो m1 m2 द्रव्यमान की दो वस्तुएं हैं, और संघट्ट के पहले इनके जो वेग हैं वो u1 और u2 हैं, और संघट्ट के बाद इनके वेग u1 से v1 और u2 से v2 हो जाते हैं। तो अब चूंकि ये प्रत्यास्थ संघट्ट है तो इसमें निकाय का जो संवेग है वो संरक्षित रहता है, तो इसकी स्टडी आगे बढ़ाएंगे, और निकाय की गतिज ऊर्जा भी संरक्षित रहती है तो इसको भी हम आगे बढ़ाएंगे। तो फिर जो संवेग संरक्षण से हम कह सकते हैं कि जो संघट्ट के पहले निकाय का संवेग होगा वो संघट्ट के बाद निकाय के संवेग के बराबर होगा। तो फिर संघट्ट के पहले निकाय का जो संवेग है वो कितना है? तो संघट्ट के पहले हमारे निकाय का जो संवेग है वो देखिए ये होगा द्रव्यमान गुणित वेग तो द्रव्यमान m1 और वेग u1, और द्रव्यमान गुणित वेग तो द्रव्यमान m2 और वेग u2। तो संघट्ट के पहले निकाय का जो संवेग होगा वो होगा m1 u1 plus m2 u2, क्योंकि हमने अभी बात की कि ये दोनों जो वस्तुएँ मिलकर एक निकाय बनाती है, तो संघट्ट के पहले इस पूरे निकाय का जो संवेग होगा मतलब m1 u1 plus m2 u2। संवेग तो हम जानते हैं ना, द्रव्यमान गुणा वेग, तो द्रव्यमान m1 और वेग u1, इसका द्रव्यमान m2 और वेग u2, तो द्रव्यमान गुणा वेग तो m1 u1 और m2 u2, और बीच में निशान लगा दीजिएगा प्लस का, क्योंकि निकाय का निकालना है तो दोनों का मिलाकर निकालना होगा, जोड़ना होगा। और संघट्ट के बाद निकाय का संवेग तो m1 v1 plus m2 v2 है ना, इसका द्रव्यमान गुणा वेग धन द्रव्यमान गुणा वेग और बीच में प्लस का निशान लगा दीजिएगा, तो m1 u1 plus m2 u2 बराबर m1 v1 plus m2 v2। ये संघट्ट के पहले निकाय का संवेग है, द्रव्यमान गुणा वेग धन द्रव्यमान गुणा वेग, और संघट्ट के बाद निकाय का संवेग द्रव्यमान गुणा वेग धन द्रव्यमान गुणा वेग, ठीक है। ये पहली वस्तु का, ये दूसरी वस्तु का, ये पहली वस्तु का, ये दूसरी वस्तु का, लेकिन ये संघट्ट के पहले है, ये संघट्ट के बाद है, और निकाय की बात कही है इसलिए दोनों का मिलाकर लिखा है, ठीक है ना। M one U one plus M two U two बराबर M one V one plus M two V two. अब आप क्या कीजिएगा कि जो एम वन एम वन द्रव्यमान जहां लिखे हैं उनको आप एक तरफ ले लीजिएगा, ताकि उसकी स्टडी हो सके कि एम वन द्रव्यमान की वस्तु के वेग में कितना बदलाव आया है और एम टू द्रव्यमान की वस्तु के वेग में कितना बदलाव आया है। तो एम वन वाली एक तरफ ले लीजिए और एम टू वाली एक तरफ कर दीजिए, तो ये हो जाएगा M one U one minus M one V one, ये एम वन एम वन वाली एक तरफ कर दिया आपने, और इधर कौन है, एम टू we to है, और minus M two U two इधर से ले जाइए, तो ये एम टू एम टू वाली एक तरफ हो गई है, ठीक है। अब यहाँ से आप एम वन कॉमन ले लीजिए, तो ये हो जाएगा U one minus V one. देखिए एम वन कॉमन हुआ तो ये हो जाएगा U one minus V one is equal to, यहाँ एम टू कॉमन तो ये हो जाएगा V two minus U two. ये आपकी इक्वेशन नंबर वन बन जाएगी। संघट्ट के पहले निकाय का संवेग बराबर संघट्ट के बाद निकाय के संवेग से ये एक इंपॉर्टेंट कंक्लूजन इक्वेशन नंबर वन के रूप में आ जाएगा। M one common U one minus V one, देखिए you one minus we one और यहाँ एम टू कॉमन तो ये होगा V two minus U two, ये इक्वेशन नंबर वन है। जैसा हमने संवेग संरक्षण से किया है, मतलब संघट्ट के पहले निकाय का संवेग और संघट्ट के बाद निकाय का संवेग, तो संवेग संरक्षित है। ऐसे ही हम गतिज ऊर्जा से भी इसको करने जाएंगे। तो देखिए ये संवेग संरक्षण से तो अभी हमने रिजल्ट पढ़ ही लिया था कि ये M one U one minus V one is equal to M two V two minus U two. अब हम कह रहे हैं कि जो संघट्ट के पहले जो निकाय की गतिज ऊर्जा थी वही संघट्ट के बाद निकाय की गतिज ऊर्जा है, तभी तो हम कह रहे हैं कि वो प्रत्यास्थ संघट्ट है, क्योंकि प्रत्यास्थ संघट्ट में जो है निकाय का जो संवेग पहले रहता है वही बाद में रहता है, निकाय की जो गतिज ऊर्जा पहले रहती है वही बाद में रहती है। तो अब गतिज ऊर्जा का तो फार्मूला हम जानते हैं कि वो होता है हाफ एम वी स्क्वायर, मतलब एक बटे दो द्रव्यमान गुणा वेग का वर्ग, ठीक है। तो संघट्ट के पहले इन दोनों को जोड़ना होगा ऐसे, इसकी गतिज ऊर्जा प्लस इसकी गतिज ऊर्जा, और फिर संघट्ट के बाद इसकी गतिज ऊर्जा प्लस इसकी गतिज ऊर्जा। तो इसकी गतिज ऊर्जा के लिए बोलिए हाफ एम वी स्क्वायर से तो हो जाएगा half M one U one square plus Half M two U two square इसके लिए is equal to half M one V one square plus half M two V two square हो जाएगा संघट्ट के बाद। तो संघट्ट के पहले निकाय की गतिज ऊर्जा बराबर संघट्ट के बाद निकाय की गतिज ऊर्जा। देखिए half M one U one square plus half M two U two square is equal to half M one V one square plus half M two V two square. तो ये आपकी गतिज ऊर्जा के फार्मूला से हमने कर दिया कि half M one U one square देखिए इसका plus half M two U two square इसका is equal to half M one V one square plus half M two V two square. तो जैसा आपने वहां किया था संवेग में वैसा ही आप यहाँ गतिज ऊर्जा में कर रहे हैं, केवल फार्मूला बदल गए, ठीक है ना। वहां केवल द्रव्यमान गुणा वेग था, यहाँ एक बटे दो द्रव्यमान गुणा वेग का वर्ग है। अब आप यहाँ हाफ से आप तो सब तरफ कॉमन लेकर कैंसिल कर दीजिए, तो जो बचे उसको लिखना है अपने को। तो ये हो गया M one U one square plus M two U two square. देखिए one, one by two, one by two common होकर कैंसिल हुआ यहाँ इस एल एच एस और एच एस दोनों में। तो यहाँ से अब ये वन बाई टू चारों जगह से हटा दीजिएगा, तो M one U one square plus M two U two square is equal to M one V one square plus M two V two square. अब वहाँ क्या किया था आपने, वहाँ आपने क्या किया था, आपने किया था एम वन वाले मान को एक तरफ ले लिया था, तो यहाँ भी वैसा कर लीजिए। तो एम वन वाले मान एक तरफ ले लीजिए, तो ये हो जाएगा M one U one square minus M one V one square is equal to M two V two square minus M two U two square. देखिए ये इधर है ही और उधर से इसको लाए तो माइनस का हो गया, और फिर ये, ये इधर था ही M two V two square, उधर से एम टू we to square को लाए तो माइनस का हो गया। अब आप वही कीजिए जो वहां किया था कि इधर एम वन को कॉमन ले लीजिए, उधर एम टू को कॉमन ले लीजिए। तो एम वन कॉमन लेते ये हुआ U one square minus V one square, और यहाँ से एम टू कॉमन लेते ये हुआ V two square minus U two square. ये इक्वेशन नंबर टू आ गई। तो देखिए आपने, अ, जो, अ, संवेग संरक्षण से इक्वेशन नंबर वन बिल्कुल वैसे ही की थी, M one common M two common, यहाँ भी M one common M two common, उसी बिल्कुल उसी तरीके से उसी पैटर्न पर करना है। केवल फार्मूला का थोड़ा सा फर्क है कि वहाँ द्रव्यमान गुणा वेग था, यहाँ वो एक बटे दो द्रव्यमान गुणा वेग का वर्ग है, वहाँ द्रव्यमान गुणा केवल वेग था। और वही पूरी प्रोसेस किया अपन ने, है ना, कि फिर वन वन वाले एक तरफ कर दिए और फिर एम वन को कॉमन, इधर एम टू को कॉमन लिया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं इन दोनों समीकरणों से। तो ये इक्वेशन नंबर वन और टू आपने देख ली। अब हम क्या करेंगे, इक्वेशन टू में वन का भाग लगा दीजिए, तो समीकरण दो में समीकरण एक का भाग दे दीजिए। तो इस तरह से देखिए भाग लग रहा है। तो यहाँ क्या हो रहा है देखिए आप, M one U one square minus V one square equation number two, इसमें इक्वेशन नंबर वन का भाग लगाइए, M one U one minus V one is equal to देखिए M two V two square minus U two square, इसमें भाग लगाइए M two V two minus U two का भाग लगा दिया, मतलब समीकरण नंबर दो में समीकरण एक का भाग लगा दिया। अब आप देखिए ऊपर और नीचे, यहाँ से एम वन और एम वन कैंसिल हो रहे हैं, यहाँ M two M two cancel हो रहे हैं, मतलब अब अगली लाइन में हम एम वन एम टू को नहीं लिखने जा रहे हैं क्योंकि ये कैंसिल हो रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ फार्मूला खोलेंगे A square minus B square का, तो ये होगा A minus B A plus B, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा U one minus V one और U one plus V one. यहाँ भी A square minus B square खोलिएगा तो ये हो जाएगा V two minus U two और V two plus U two. तो ये देखिए आपने क्या किया, ये देखिए कैंसिल हो गए एम वन एम वन और एम टू एम टू को कैंसिल कर दिया, दोनों कैंसिल हो गए। यहाँ फार्मूला खोला, देखिए U one minus V one हो गया ये, ठीक है, A square minus B square, A minus B, A plus B, तो ये u one minus V one और u one plus V one, और नीचे है u one minus V one. देखिए ऐसा कैसा लिख दिया है। यहाँ देखिए ये एम टू से एम टू तो कैंसिल हो ही चुका है। देखिए V two square minus U two square, A square minus B square खोलिए, A minus B V two minus U two और A plus B V two plus U two, और ये V two minus U two चल ही रहा है। तो यहाँ से क्या होगा कि ये ऊपर और नीचे मान एक जैसे हो जाएंगे, जो कैंसिल हो जाएंगे माइनस माइनस वाले, और केवल प्लस प्लस वाली वैल्यू हमारी बच जाएगी। तो यहाँ से हम हमारे पास बचेगा u one plus V one is equal to V two plus U two. देखिए आप u one plus V one is equal to V two plus U two, ठीक है। अब आप क्या कीजिएगा कि आप ये जो u1 और u2 वाले मान है इनको एक तरफ ले लीजिए, संघट्ट के पहले वाली वैल्यूज को एक तरफ ले लीजिए और संघट्ट के बाद वाली वैल्यूज को एक तरफ ले लीजिए। तो ये हो जाएगा u1 one minus U two, देखिए u one minus U two is equal to V two minus V one. अब ध्यान से देखिए u one minus U two, देखिए ये u one और ये u to, अब u one minus U two, तो u one बड़ा है u to से, तो u one minus U two, तो u one minus U two तो वो वेग है जिससे ये इसके पास आ रहा है, क्योंकि देखिए अभी ये u one बड़ा है u to से, तो कितना बड़ा है, उतना ही तो बड़ा है, u one minus U two इतना बड़ा है। तो ये u one minus U two कौन सी वेलोसिटी हुई, पास में आने की, तो ये u one minus U two क्या हुआ, पास आने का आपेक्षिक वेग हुआ, ठीक है। अब देखिए v two minus V one, तो ये v two minus V one, ये जो डिफरेंस है, इस डिफरेंस से ही तो ये इससे दूर जा रहा है, इसका we one है, इसका we to है। अब v two minus V one क्या हुआ, इससे दूर जाने का आपेक्षिक वेग हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये हो गया पास आने का आपेक्षिक वेग बराबर दूर जाने का आपेक्षिक वेग। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंक्लूजन है हमारा, इसमें जो एक विमीय प्रत्यास्थ संघट्ट है, इसमें प्रूव करना कि पास आने का आपेक्षिक वेग जो है वो दूर जाने के आपेक्षिक वेग के बराबर होता है। धन्यवाद।